हलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे आज मैं आपको पताने वाला हूँ कि मैंने कौन-कौन से एक्जाम किलियर किये हैं और जो मेरी स्टेटरजी थी वो क्या रही थी मैंने खुझ खुद अभी तक गोवर्मेंट जोब के पाच एक्जाम जो अब बताने वाला हूं कि मैंने किस रोल लंबर से और कौन सी पोस्ट के लिए एप्लाई किया था और कौन सी पोस्ट में एक्लियर हुई है इसके अदर मैं आपको अगर बात करता हूं तो मेरे पाच एक्जाम जैसा कि आप इसके अंदर देख सकते हैं कि मेरे टोटल मिलाक बाफ़ाइकर जो है पाच यह अभी तक क्लियर हुए हैं और यह तीन अलगवाइब फिल्ट में हैं दो ही find के इंदर थे और एक रेलवे जुनएर इंजिनिर के अंदर और और सीपीो भी टिफैंस के अंदर ही था तो आप इसके अंदर देख सकते हैं सीदीय सेकिंड का जो ट लाइन आकर भी दिखा सकता था लेकिन लाइव ऑप्शन अभी मेरे यूट्यूब पर अब लेबल नहीं है इसलिए मैंने आपको इस तरी से अपने बारे में बताना चाहा है अगर मैं बात करूँ अपनी स्टेटरजी के बारे में अगर आप इन में से कोई भी एक्जाम क्लियर करना चाहते हैं तो आप इस्टेटरजी जो है वो बहुत में पार्ट प्लेक करती है किसी भी एक्जाम को क्लियर करने के लिए अगर आपने इस्टेटरजी नहीं पनाई है और आप सिंपल पढ़ते जा रहे हैं पढ़ते जा रहे हैं तो आप उस एक्जाम के अंदर 100% स्कोर या 100% अपना जो पोटेंशल है वो शो नहीं कर पाएंगे आप देख सकते हैं कि जो सीडिये सेकिंड का जो मेरा एक्जाम हुआ था उसके अंदर जो मैं किलियर हुआ था वो तीन पोस्ट के लिए किलियर हुआ था इंडियन Military Academy के अंदर और Novel Academy के अंदर Official Training Academy के अंदर Air Force Academy के अंदर जो है मेरा जो selection है वो नहीं हो पाया था लेकिन ऊपर की जो तीन पोस्ट हैं उनमें मेरा जो selection है वो हो पाया था अच्छे से लेकिन किसी कारणवर्ष मैं इस पोस्ट को जोईन नहीं कर पाया आज मैं आपको यह बताने वाला हूं कि आप किसी विए एक्जाम को अगर क्लियर करना चाहते हैं तो आपकी स्ट्रेजी उसके लिए क्या होनी चाहिए आप क्या गाइडलाइन फोलो कीजिए जिससे कि आपका जो है एक्जाम किलियर हो जाए मैं खुद एक गोर्मेंट इसकूल से पढ़ा हुआ हूं और जो मेरा जो लेवल है वो सिर्फ एक एवरेज लेवल है लेकिन मैंने जो है एक्जाम के पैटर्न को समझते हुए उसका क्या पर या जो पोश्ट आप या जो एक्जाम आप किलियर करना चाहते हैं उसे आसानी से आप पा सकते हैं किलियर कर सकते हैं पशरते आप उसके लिए कितनी मैनत करते हैं और आपने किस तरीके से अपने अंदर कि आप इस चीज को कर सकते हैं या नहीं कर सकते सबसे पहले तो अगर किसी पोस्ट के लिए अप्लाइब को उसके लिए ये पता होना बहुत जरूरी है कि आप इसके लिए इलिजिबल है या नहीं है सबसे पहले आप eligibility criteria जरूर देख लें उसके बाद आप ये खुद से self evaluation करें कि आप इस post के लायक हैं या नहीं और आपको इस post के exam को clear करने के लिए कितनी मेहनत करनी होगी और अभी आप जो हैं किस level पर हैं इस exam को clear करने के लिए अगर आप चाहते हैं कि आप UPSC का exam crack करें तो आपको उसके लिए तीन से पात साल जो है मेहनत करनी होंगी लेकिन अगर आप SSC और railway और bank वगरा के exam को clear करना चाहते हैं तो आप एक साल के अंदर उनको को clear कर सकते हैं YouTube पर बहुत सारी वीडियों एक दिन के अंदर कैसे clear करें यह शोट ट्रिक वह शोट ट्रिक ऐसी कोई शोट ट्रिक आस्ता नहीं आई है जो है किलिए करा सके सिर्फ एक ही छोट ट्रिक है आपके पास वह मेहनत और आपको उसे पढ़ना ही पढ़ेगा जो आपके पास स्टडी मटिरियल है उस से बिना पढ़े आप किसी भी अग्जाम को किलियर नहीं कर सकते यह आप इसको शोट त्रिक माने या इसको लॉंग त्रिक माने लेकिन जो बेस है वो यही है कि आपको पढ़ना पढ़ेगा अगर आप पढ़ते हैं नहीं और सोच रहे हैं कि चार ओप्शन में मैं तुक्के लगाने की ट्रिक देखनू या यह देखनू वो देखनू तो आप किसी भी एक्जाम क भी नहीं लेकर आप आएंगे और 20 या 15 माक्स पर ही चले जाएंगे अगर आप शोट ट्रिक्स के चक्कर में भागेंगे तो जितना भी आपके पास मट्रियल है मैंत रीजनिंग साइंस जी के उसके लिए आपको वही जो आपके पास स्टेडी मट्रियल है बार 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 आ के लियर हो जाए और आप उस से रिलेटिड उस टोपिक से रिलेटिड जादा से जादा जो है सवाल कर पाएं चिससे की आपका जो है इस पीड भी इंक्रीज हो और आपके मायंट में क्लार्टी आ जाए कि अगर ऐसी सवाल पूछा जाएगा तो आप ऐसे जवाब देंगे और अगर आप किसी particular एक exam की तयारी कर रहे हैं तो उस exam के previous year paper को आप उठा लीजिए, उसको analyze कीजिए कि किस तरीके से इसके अंदर current affair, gk या math या English या reasoning आ रहा है, उसके base पर ही उसके अधार पर ही आप आगे मेहनत कीजिए, आप ये नहीं है कि आप किसी भी exam को अगर आपने fill cash में reasoning आएगा, तो reasoning पढ़ते जा रहे हैं, पता चला कि उसके अंदर figure and counting के question ही नहीं है, और आपने figure counting के chapter को clear करने के लिए दो दिन लगा दिए, तो ये सब मत कीजिएगा, आप पहले exam fill करने के बाद, exam के syllabus score, exam के previous year के paper को जरूर analyze कर लीजिए, अगर आपको exam clear करना है तो इस वीडियो में मैं आपको इतना ही बता पाऊंगा, अगर आपको ये वीडियो कुछ helpful लगी हो, तो वीडियो को like, share and subscribe करना ना भूले channel को, thank you